नमस्कार, स्वागत है आपका। आपके साथ मैं हूं अमृता चौरसिया। एक नजर हेडलाइंस पर। अमेरिकी विदेश मंत्री टिलरसन ने राष्ट्रपति अशरफ गनी के साथ नई अफगान नीति पर की वार्ता। पाकिस्तान को आतंकियों को पनाहगाह मुहैया न कराने की चेतावनी। देर शाम आएंगे भारत। जापान में दो तिहाई बहुमत के साथ सत्ता में लौटे शिंजो आबे। एलडीपी की अगुवाई वाले गठबंधन को चार सौ पैंसठ में 312 सीटें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमेरिकी राष्ट्रपति ट्रंप ने दी बधाई। जम्मू कश्मीर के लिए केंद्र की बड़ी पहल, आईबी के पूर्व निदेशक दिनेश्वर शर्मा होंगे नए वार्ताकार। मुख्यमंत्री ने बताया वक्त का तकाजा। चुनाव आयोग का केंद्र के दबाव में काम करने से इनकार। मुख्य चुनाव आयुक्त ने कहा, गुजरात से पहले हिमाचल में चुनाव के पीछे कई कारण। चार सौ छिहत्तर उम्मीदवारों ने भरा नामांकन। न्यूजीलैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज के लिए टीम का ऐलान। तेज गेंदबाज मोहम्मद सिराज और बल्लेबाज श्रेयस अय्यर को मौका। श्रीलंका के लिए भी दो टेस्ट के लिए टीम की घोषणा। और अब खबरें विस्तार से। अमेरिकी विदेश मंत्री रेक्स टिलरसन आज भारत दौरे पर आने वाले हैं। इससे पहले कल वो काबुल पहुंचे, जहां पे उन्होंने राष्ट्रपति अशरफ गनी के साथ अमेरिका की नई नीति पर चर्चा की।
कड़ी सुरक्षा के बीच सोमवार को अचानक अफगानिस्तान पहुंचे अमेरिकी विदेश मंत्री रेक्स टिलरसन ने राष्ट्रपति अशरफ घनी से मुलाकात कर नई अफगान नीति पर चर्चा की। उन्होंने अफगानिस्तान में शांति बहाली और क्षेत्रीय भागीदारों के साथ काम करने की प्रतिबद्धता दोहराई। इस मौके पर उन्होंने इस क्षेत्र में आतंकवाद के खात्मे पर भी जोर दिया। उन्होंने पाकिस्तान से द्विपक्षीय संबंध सुधारने की खातिर आतंकियों को पनाह नहीं देने के भी संकेत दिए।
Uh, as we've said in this whole strategy, this is a conditions-based approach, and so our relationship with Pakistan will also be conditions-based. It'll be based upon whether they take action that we feel is necessary to move the process forward of both creating the opportunity for reconciliation and peace in Afghanistan, but also ensuring a stable future Pakistan.
अफगानिस्तान में स्थित अमेरिका के सबसे बड़े शिविर बगराम एयरफील्ड में हुई इस बैठक में अफगानिस्तान के मुख्य कार्यकारी अब्दुल्ला अब्दुल्ला भी मौजूद थे।
Having this, I hope by tomorrow, back to Pakistan.
ये विदेश मंत्री के तौर पर टिलरसन का अफगानिस्तान का पहला दौरा था। अफगानिस्तान के बाद टिलरसन आज पाकिस्तान का दौरा करेंगे। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की नई अफगानिस्तान और दक्षिण एशिया नीति को अमली जामा पहनाने के लिए अमेरिकी विदेश मंत्री रेक्स टिलरसन दिल्ली भी आएंगे। इस दौरान वो बुधवार को अपनी समकक्ष सुषमा स्वराज के साथ प्रतिनिधिमंडल स्तर की वार्ता करेंगे। बातचीत में पाकिस्तान, अफगानिस्तान और सीमा पार से आतंकवाद के अलावा आपसी आर्थिक और सामरिक सहयोग के मुद्दे भी शामिल होंगे। रेक्स टिलरसन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी मुलाकात करेंगे। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Afghanistan के राष्ट्रपति मोहम्मद अशरफ गनी आज एक दिन की यात्रा पर भारत आ रहे हैं। इस दौरान अशरफ गनी राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से मुलाकात करेंगे। अफगानिस्तान के राष्ट्रपति आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ शिष्टमंडल स्तर की वार्ता भी करेंगे। इस दौरान दोनों देशों के बीच रिश्तों के विस्तार पर चर्चा होगी। इसके अलावा विदेश मंत्री सुषमा स्वराज और अफगानिस्तान के राष्ट्रपति की मुलाकात का कार्यक्रम भी है। विदेश मंत्रालय के मुताबिक इस दौरान अफगानिस्तान के साथ शांति, सुरक्षा और विकास से जुड़े तमाम मुद्दों पर बात होगी। अशरफ गनी विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन में जनसभा को भी संबोधित करेंगे। पाकिस्तान के वित्त मंत्री इशाक डार सोमवार को पनामा पेपर मामले में सातवीं बार कोर्ट में पेश हुए। भ्रष्टाचार रोधी राष्ट्रीय जवाबदेही ब्यूरो में इशाक डार के खिलाफ दायर मामले की सुनवाई दोबारा शुरू होने के बाद उनकी ये पेशी हुई। डॉन न्यूज के मुताबिक अभियोजन पक्ष एनएबी ने डार के खिलाफ दो नए गवाह पेश किए। सुनवाई के दौरान पाकिस्तान में डार के अलग अलग बैंक खातों का विवरण पेश किया गया। आय से अधिक संपत्ति में के मामले में पाकिस्तान के वित्त मंत्री के खिलाफ पिछले महीने मामला दर्ज किया गया था। चीन ने कहा है कि राजदूतों की सुरक्षा संबंधित देश की जिम्मेदारी है। चीन का ये बयान ऐसे वक्त में आया जब उसने पाकिस्तान राजदूत याओ जिंग के लिए कड़ी सुरक्षा की मांग की। चीन के विदेश मंत्रालय ने पूरे मामले पर टिप्पणी से इनकार कर दिया है। चीन का कहना है कि राजदूत को ईस्ट तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट के आतंकियों से खतरा है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस्लाम में चीन के दूतावास ने 19 अक्टूबर को पाकिस्तान के गृह मंत्रालय को चिट्ठी भेजकर ये मांग की। ये चिट्ठी चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे के प्रमुख पिंगिंग फेई ने लिखी थी। चिट्ठी में आतंकियों के पासपोर्ट की जानकारी दी गई और इन्हें तुरंत गिरफ्तार करने की मांग की गई। पाकिस्तान में चीनी नागरिकों की सुरक्षा एक बड़ा मुद्दा है। यहाँ कई चीनी नागरिक विभिन्न परियोजनाओं में काम कर रहे हैं।
भारत ने बांग्लादेश को भरोसेमंद सहयोगी बताया। ढाका में कल विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने पड़ोसी से पहले की नीति के तहत बांग्लादेश के विकास में सहयोग का भरोसा दिलाया। उन्होंने भारत की मदद से शुरू की गई कई योजनाओं का शिलान्यास किया। विदेश मंत्री ने दोनों देशों के बीच बाकी बचे मुद्दों को जल्द समाधान की उम्मीद जताई।
विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने सोमवार को ढाका में भारतीय उच्चायोग के नए परिसर का उद्घाटन किया। कार्यक्रम में उन्होंने भारत की मदद वाली पंद्रह विकास परियोजनाओं की आधारशिला भी रखी। इस मौके पर सुषमा स्वराज ने कहा कि भारत की नीति पड़ोसी पहले की रही है और भारत बांग्लादेश के संबंध रणनीतिक भागीदारी से आगे निकल चुके हैं।
पड़ोसी पहले में बांग्लादेश सबसे पहले। जब मैं चारों ओर पड़ोस के नजर डालती हूं तो सीधे मुझे शिखर पर बांग्लादेश दिखाई देता। पड़ोसी पहले, पर बांग्लादेश सबसे पहले।
रविवार को विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने बांग्लादेश भारत संयुक्त सलाहकार आयोग की बैठक में हिस्सा लिया। इस दौरान व्यापार, ऊर्जा, सीमा सुरक्षा, सड़क संपर्क, आतंकवाद, रोहिंग्या मसले समेत कई मसलों पर बातचीत हुई। उन्होंने बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना से भी मुलाकात की। भारत ने पहली बार बांग्लादेश के उन नागरिकों को पांच साल के लिए मल्टीपल एंट्री वीजा देने का ऐलान किया है, जिन्होंने 1971 में बांग्लादेश की आजादी के लिए पाकिस्तान के खिलाफ जंग में हिस्सा लिया था। बांग्लादेश की यात्रा के दौरान विदेश मंत्री ने पूर्व प्रधानमंत्री खालिदा जिया और विपक्ष के नेता से भी मुलाकात की। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Rohingya मसले पर बातचीत के लिए बांग्लादेश से एक उच्च स्तरीय प्रतिनिधिमंडल म्यांमार पहुंचा है। ढाका की तरफ से कोशिश की जा रही है कि म्यांमार के रखाइन प्रांत से विस्थापित अल्पसंख्यक समुदाय के छह लाख से ज्यादा लोगों को म्यांमार वापस ले। बांग्लादेश के गृहमंत्री असदुज्जामन खान को बारह सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल की अगुवाई की जिम्मेदारी सौंपी गई है। इस दल में बांग्लादेश अर्धसैनिक बॉर्डर गार्ड, तटरक्षक पुलिस समेत कई विभागों के वरिष्ठ अधिकारी और प्रमुख शामिल हैं। दूसरी तरफ संयुक्त राष्ट्र ने दुनिया भर से रोहिंग्या शरणार्थियों की मदद की अपील की है। यूरोपियन यूनियन, कुवैत, ऑस्ट्रेलिया और ब्रिटेन समेत कई देशों ने संयुक्त राष्ट्र की मदद करने का वादा किया है। संयुक्त राष्ट्र को वैश्विक समुदाय से इस काम के लिए करीब साढ़े तीन सौ मिलियन की रकम मिलने का अनुमान है, जबकि इसके लिए साढ़े चार सौ मिलियन डॉलर के खर्च का अनुमान जताया गया है।
The number of forcibly displaced Rohingyas in Bangladesh has now reached nearly 1 million. This is an untenable situation.
नेपाल सरकार ने भारत में नेपाल के राजदूत दीप उपाध्याय का इस्तीफा मंजूर कर लिया है। दीप कुमार ने आगामी संसदीय चुनाव लड़ने के लिए पद से इस्तीफा दिया है। उन्होंने 6 अक्टूबर को उप प्रधानमंत्री और विदेश मंत्री कृष्ण बहादुर महारा को इस्तीफा सौंपा। उपाध्याय को सुशील कोइराला सरकार के दौरान अप्रैल 2015 में नियुक्त किया गया था। सीपीएन यूएमएल की अगुवाई वाली केपी शर्मा ओली सरकार ने मई 2016 में उन्हें देश के हित के खिलाफ काम करने का आरोप लगाते हुए वापस बुला लिया था। पिछले साल प्रचंड सरकार ने उन्हें दोबारा नियुक्त किया। समुद्र में गश्त करने वाले भारतीय जहाज सुरक्षा को श्रीलंका तट रक्षक बल ने अपने बेड़े में शामिल कर लिया है। ये जहाज भारतीय तटरक्षक बल की तरफ से श्रीलंका को पिछले महीने तोहफे में दिया गया। इस जहाज से जहां भारतीय महासागर में आवागमन पर बेहतर चौकसी होगी, तो वहीं आपातकालीन स्थितियों से निपटने और मानवीय सहायता उपलब्ध कराने में भी मदद मिलेगी। शनिवार को कोलंबो बंदरगाह में आयोजित समारोह में श्रीलंका के रक्षा मंत्री रुआन विजयवर्धने और श्रीलंका में भारतीय उच्चायुक्त तरणजीत सिंह संधू मौजूद थे। जापान में प्रधानमंत्री शिंजो आबे की नीतियों पर जनता ने मुहर लगा दी। रविवार को हुए संसदीय चुनाव में उनकी पार्टी के गठबंधन ने दो तिहाई सीटों पर कब्जा कर लिया। लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी के नेतृत्व वाले गठबंधन को चार सौ पैंसठ में से 312 सीटें मिली। जीत के बाद शिंजो आबे ने कहा कि जापान के सामने इस वक्त कई चुनौतियां उभरी हैं और उनकी कोशिश इनसे निपटने की होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमेरिकी राष्ट्रपति ट्रंप ने शिंजो आबे को शानदार जीत पर बधाई दी है।
जापान में रविवार को हुए मध्यावधि चुनाव में प्रधानमंत्री शिंजो आबे ने दो तिहाई बहुमत के साथ वापसी की। सोमवार को चुनाव परिणामों की घोषणा की गई। इस जीत के बाद शिंजो आबे 2021 तक जापान के प्रधानमंत्री बनने को तैयार हैं।
少子高齢化、緊迫する北朝鮮情勢、まさ に国 難
इसके साथ ही वो फिर से अगले तीन साल के लिए एलडीपी प्रमुख भी बन सकते हैं। शिंजो आबे का मौजूदा कार्यकाल अगले साल सितंबर में खत्म हो रहा है।
少子高齢化、緊迫する北朝鮮情勢、まさに国難とも呼ぶべき事態に対して、総理大臣としてこの国の舵取りを担う重責を全うしてまいります。
शिंजो आबे भारत के साथ संबंधों को तरजीह देते हैं। उनके कार्यकाल में भारत और जापान के संबंध मजबूत हुए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शिंजो आबे को जीत पर बधाई दी। ट्विटर पर प्रधानमंत्री ने दोनों देशों के बीच संबंधों के और मजबूत होने की उम्मीद जताई। चीन ने भी शिंजो आबे की जीत पर बधाई दी है और जापान के साथ हुए करार के तहत शांतिपूर्ण विकास का आह्वान किया।
中方重视发展中日。
关系，希望日方恪守中日四个政治文件和四点原则共识，采取实质行动，推动两国关系稳定改善。同时，我们希望日方能够继续走和平发展道路。
चीन और उत्तर कोरिया के मामले में शिंजो आबे का रुख सख्त रहा है। हाल ही में उत्तर कोरिया ने जापान पर हमला करने की भी धमकी दी थी और दो बार जापान के ऊपर से मिसाइल परीक्षण किया था। शिंजो आबे ने कहा कि वो नवंबर में अमेरिकी राष्ट्रपति की जापान यात्रा के दौरान उत्तर कोरिया के मुद्दे पर भी चर्चा करेंगे। उन्होंने पिछले महीने संसद भंग करके समय से पहले चुनाव कराने का फैसला किया था। Bureau report, Rajya Sabha TV.
और यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए।
एक नए सिलसिले का आगाज, मजबूत पिछड़े वर्गों की आवाज।
अब ओबीसी कमीशन को संवैधानिक दर्जा होगा, सिविल न्यायालय के अधिकार भी होंगे।
Identifying these backward classes is a Herculean task. The Koli community is uh, OBC in Gujarat, whereas it is scheduled caste in uh, Uttar Pradesh.
आयोग को मिला कानूनी दर्जा, मिला है हक, नहीं कोई कर्जा।
हमने पहली बार इस व्यवस्था को खड़ा किया है कि अगर ओबीसी के पदों को भरने का काम नहीं किया जाएगा तो ओबीसी कमीशन की रिपोर्ट संसद के सामने रखी जाएगी।
देखिए संसद संवाद में इस बार आयोग को अधिकार।
ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। केंद्र ने जम्मू कश्मीर में वार्ता के लिए प्रतिनिधि नियुक्त किया है। आईबी के पूर्व निदेशक दिनेश्वर शर्मा को वार्ताकार बनाया गया। दिनेश्वर शर्मा ये तय करेंगे कि किससे बातचीत की जानी है। जम्मू कश्मीर की मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती ने इसका स्वागत किया और कहा कि वार्ता समय की जरूरत है।
केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर में वार्ता के लिए प्रतिनिधि नियुक्त कर दिया है। खुफिया ब्यूरो के पूर्व निदेशक दिनेश्वर शर्मा को ये ज़िम्मेदारी दी गई है। गृहमंत्री राजनाथ सिंह ने इसकी घोषणा की। उन्होंने कहा कि दिनेश्वर शर्मा घाटी की स्थितियों से अच्छी तरह वाकिफ हैं।
इंटरनल सिक्योरिटी की से रिलेटेड जो समस्याएँ हैं इस देश की, उससे वह अच्छी तरह वाकिफ हैं और बराबर ऐसी इंटरनल सिक्योरिटी से रिलेटेड समस्याओं को वह डील करते रहे हैं। जम्मू कश्मीर से भी अच्छी तरह वाकिफ हैं।
केंद्रीय गृहमंत्री ने कहा कि दिनेश्वर शर्मा ये तय करेंगे कि किससे बातचीत की जाएगी और सरकार की तरफ़ से उन्हें पूरी आज़ादी दी गई है।
श्री दिनेश्वर शर्मा जम्मू कश्मीर के elected representatives, political parties, different organisations और व्यक्तियों के साथ बातचीत प्रारंभ करेंगे और सस्टेन्ड इंटरेक्शन और डायलॉग के माध्यम से उनकी लेजिटिमेट एस्पिरेशंस को समझेंगे।
आज मुझे खुशी है कि ultimately something has started and we are hopeful कि जो इस वक्त का जो माहौल है इसमें लोगों में एक कॉन्फिडेंस बिल्ड मेजर हो जाएगा। It's a confidence building measure और इस ये एक अच्छी स्टार्ट है और जरूरी शुरुआत। It's a good start and is it's a necessity of the time which we have, which is supposed to be there. और I am I once again you know welcome.
हम आशा करते हैं कि हम भारत सरकार ने जो हमसे एक्सपेक्टेशन है भारत सरकार का या देश की जनता का, उसको हम पूरा कर पाएंगे। प्रायोरिटी तो अभी वहाँ पर शांति बहाल करना है और एक कोई ए, वहाँ एक परमानेंट सॉल्यूशन कोई ढूंढना है।
गृहमंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि जम्मू कश्मीर के लोगों की जो आकांक्षाएं हैं उन्हें पूरा करने की कोशिश की जाएगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वतंत्रता दिवस के भाषण में कहा था कि कश्मीर की समस्या का समाधान गोली से नहीं निकल सकता, इसका समाधान कश्मीरियों को गले लगाकर ही निकल सकता है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
केंद्र सरकार के फैसले पर दूसरी पार्टियों के नेताओं ने प्रतिक्रिया दी है। नेशनल कॉन्फ्रेंस ने कहा कि वो इसके नतीजों का इंतजार करेगी। कांग्रेस ने बातचीत शुरू करने में देरी पर सवाल उठाया।
जो हम पहले कहते आए हैं कि साढ़े तीन साल तक ये सरकार जम्मू के कश्मीर के हालत पे उसने कोई ना इनकी कोई नियत थी ना नीति थी। जम्मू कश्मीर इस देश का हिस्सा है, वहां के नागरिक हिंदुस्तानी हैं, तब उन्होंने साढ़े तीन साल तक इतना डिले क्यों किया?
It's a political problem. It is not only talking to the people of Jammu and Kashmir and Ladakh. They have to talk to Pakistan also. Pakistan is also one of the parties to the problem of the state.
It has to go for a sustainable dialogue with all, with everybody. This is a change in the policy so far pursued by BJP-led NDA government. I hope uh, the, this can produce uh, some positive results.
आपके ऐलान से जो जाहिर होता है कि आपकी मंशा जो है इन लोगों के साथ भी बात करने की है। अगर ऐसा होता है तो लोगों को ये जानने का अधिकार है कि आपके स्टैंड में एकदम से ये तब्दीली कैसे आ गई, क्योंकि पहले आप ये कहते थे कि जो लोग अलगाववाद में यकीन रखते हैं, जो राष्ट्र विरोधी गतिविधियों में मुलव्विस हैं, उनके साथ कोई भी बात नहीं हो सकती।
गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को चाहिए था पहले ही कि वो शुरुआत कर ले, पहल कर लेती, पॉलिटिकल पहल। बहरहाल अगर आज कुछ कदम उठाया है जैसा कि आप बता रहे हैं, तो हम यही समझेंगे कि इस कदम को और आगे ताकत देनी चाहिए।
जीएसटी में छोटे और मझौले उद्योगों को राहत देने की तैयारी है। राजस्व सचिव हसमुख अधिया ने इसका संकेत दिया है। उन्होंने जीएसटी दरों में बदलाव पर जोर दिया। राजस्व सचिव ने कहा कि जीएसटी को स्थिर होने में एक साल लगेंगे।
सबसे बड़े आर्थिक सुधार जीएसटी की खामियाँ दूर करने की तैयारी हो रही है। राजस्व सचिव हसमुख अधिया ने कहा कि जीएसटी में बड़े सुधार की जरूरत है, हमें वस्तुओं पर फिर से नजर डालनी चाहिए। ये देखना चाहिए कि छोटे और मझोले कारोबारियों पर बोझ ज्यादा न हो। अगर हम टैक्स का बोझ कम करते हैं तो इसकी स्वीकार्यता बढ़ेगी।
उन दिक्कतों का समाधान सरकार की प्राथमिकता रहती है और उस दिशा में हमने कई बार उस दिशा में जो है वो जीएसटी काउंसिल ने भी खुद वित्त मंत्री जी ने भी उसमें सुधार सुधार कराए हैं। हम मानते हैं कि आने वाले दिनों में जीएसटी जो है वो गुड एंड सिंपल टैक्स ही रहेगा।
जीएसटी परिषद ने पहले भी कुछ बदलाव किए हैं। कंपोजिट स्कीम के तहत टैक्स भरने के लिए टर्नओवर को 75 लाख से बढ़ाकर एक करोड़ किया गया था। डेढ़ करोड़ तक के छोटे उद्योगों को तीन महीने में रिटर्न और टैक्स भरने की छूट दी गई है। सौ से अधिक वस्तुओं पर कर की दर को तर्कसंगत बनाया गया है। निर्यातकों के लिए रिफंड प्रक्रिया को भी आसान किया गया है।
90 परसेंट लोग वो हैं जिनकी टर्नओवर एक डेढ़ करोड़ से कम है, तो इसका मतलब वो एक्साइज ड्यूटी में कवर्ड नहीं है। अब उन सब 90 परसेंट के ऊपर एक तरह से आपने एक्साइज ड्यूटी लगा दिया क्योंकि उनका रेट 18 परसेंट हो गया है। अब इनके लिए इनकी सबकी एग्जिस्टेंस अपने आप में रिस्क में आ गई है, चैलेंज आ गया है। तो इस इशू को कहीं ना कहीं पहले एड्रेस करना चाहिए।
जीएसटी परिषद की अगली बैठक 10 नवंबर को गुवाहाटी में होनी है। कृति मिश्रा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, Rajya Sabha TV.
केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा है कि पर्यटन उद्योग को बढ़ावा देने से देश आने वाले सालों में दुनिया की तीन बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में शामिल हो सकता है। वो तीन दिन तक चलने वाले पर्यटन पर्व के समापन समारोह के उद्घाटन के मौके पर बोल रहे थे। राजनाथ सिंह ने कहा कि पर्यटन को बढ़ावा देने में निजी क्षेत्र को भी शामिल किया जाना चाहिए।
गृहमंत्री राजनाथ सिंह ने सोमवार को दिल्ली के राजपथ लॉन में पर्यटन पर्व के तीन दिवसीय समापन समारोह का उद्घाटन किया। उन्होंने कहा कि भारत विविधता में एकता वाला देश है और भारत को महाशक्ति बनाने में पर्यटन महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सकता है। उन्होंने सकल घरेलू उत्पाद में पर्यटन की हिस्सेदारी बढ़ाने पर भी जोर दिया।
टूरिज्म इंडस्ट्री को ठीक तरीके से प्रमोट करें तो इस सच्चाई को भी कोई नकार नहीं सकता है कि 2025, 2030 आते आते यह भारत जो आज दुनिया की टॉप 10 इकोनॉमीज में है, वह दुनिया की टॉप 3 इकोनॉमीज में आकर हमारा भारत खड़ा हो जाएगा, ऐसा मेरा पूरा विश्वास है।
पर्यटन मंत्री के जे अल्फोंस ने कहा कि पर्यटन देश में लाखों लोगों के रोजगार का जरिया है और सरकार की कोशिश पर्यटन क्षेत्र को विस्तार देने की है।
We want many more tourists to come from abroad. We want NRI settled there to come with their families and go back and say, wow, this is a country we love.
पर्यटन मंत्रालय केंद्रीय मंत्रालयों, राज्य सरकारों और कई साझेदारों के साथ मिलकर देश भर में 5 अक्टूबर से 25 अक्टूबर के बीच पर्यटन पर्व का आयोजन कर रहा है। नव विक्रम सिंह, Rajya Sabha TV.
18 विपक्षी दलों की समन्वय समिति की कल संसद भवन परिसर में पहली बैठक हुई। इसमें कांग्रेस के वरिष्ठ नेता गुलाम नबी आजाद के अलावा जेडीयू के बागी नेता शरद यादव, बीएसपी के सतीश चंद्र मिश्र, डीएमके के कनिमोझी, टीएमसी के डेरेक ओब्रायन और सीपीआई के डी राजा ने हिस्सा लिया। गुलाम नबी आजाद ने बताया कि जल्द ही वो सभी 18 विपक्षी दलों से बात कर अपनी योजना बनाएंगे। टीएमसी नेता डेरेक ओब्रायन ने बताया कि विपक्षी दलों ने देश के आर्थिक हालात पर चर्चा की है, जिसमें नोटबंदी, जीएसटी समेत कई अन्य मुद्दे शामिल हैं। विपक्ष आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर अपने कार्यक्रम का खुलासा कर सकता है। राजस्थान विधानसभा में आपराधिक कानून में संशोधन विधेयक पेश किए जाने का जमकर विरोध हुआ। कांग्रेस ने कल सदन से वॉकआउट किया और प्रदर्शन किया। इसके बाद विधानसभा की कार्यवाही मंगलवार तक के लिए स्थगित कर दी गई। विधेयक का कई संगठनों ने भी विरोध किया है।
राजस्थान विधानसभा में आपराधिक कानून राजस्थान संशोधन विधेयक 2017 सोमवार को पेश किया गया। इसके बाद सदन में भारी गतिरोध हुआ। कांग्रेस ने इसका विरोध करते हुए वॉकआउट किया और विधेयक पर सवाल उठाते हुए प्रदर्शन किया।
इस काले कानून के माध्यम से जो प्रजातंत्र का गला घोटा जा रहा है उसको बर्दाश्त नहीं करेंगे। हर कीमत पे इनका विरोध करेंगे, चाहे हमको जेल में डालें, हमारे पे केस कर दें, लेकिन अपने सिद्धांतों के लिए हम लड़ेंगे। पब्लिक के इंटरेस्ट में हम लोग सड़कों पे आएंगे। हर कीमत पे सरकार को बैकफुट पे आना पड़ेगा।
राजस्थान सरकार के विधेयक का कई संगठन विरोध कर रहे हैं। एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया ने इसे पत्रकारों को परेशान करने वाला और प्रेस की स्वतंत्रता पर अंकुश लगाने वाला बताया है। विधेयक में प्रावधान है कि सरकारी कर्मचारी जज या अधिकारी का नाम तब तक प्रेस रिपोर्ट में नहीं दे सकते जब तक सरकार से अनुमति न मिले। सत्ता पक्ष के कुछ विधायक भी विधेयक के खिलाफ हैं।
प्रोटेक्ट करने के लिए इस प्रकार का ड्रैकोनियन बिल नहीं लाना चाहिए। हम विधायक विधा अभी विधायक दल की बैठक है, मैं उसमें भी इस विषय को उठाऊंगा।
राजस्थान सरकार की दलील है कि इसका मकसद कर्मचारियों को बिना दबाव के काम करने का माहौल देना है।
तो कोई बेवजह नहीं करे, वजह है तो प्रोविजन है। मतलब अगर मान लीजिए कोई मंत्री मतलब जन लोक सेवा या अफसर कोई भ्रष्ट है तो निश्चित रूप से उसके खिलाफ कार्रवाई होगी।
राजस्थान सरकार का नया विधेयक आपराधिक कानून संशोधन अध्यादेश की जगह लेगा, जिसके तहत पूर्व और वर्तमान जजों, अफसरों, सरकारी कर्मचारियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने के लिए सरकार की मंजूरी जरूरी है। इस अध्यादेश को राजस्थान हाईकोर्ट में भी चुनौती दी गई है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने कल गुजरात के गांधीनगर में रैली की। इसमें ओबीसी नेता अल्पेश ठाकुर भी शामिल हुए।
જોરદાર સમર્થન, પ્રચંડ જન સમર્થન વડે આપણે એમને આવકારીશું અને આ નવસર્જન ઠાકોર સેનાના યુવાનો ને વિનંતી કે પુષ્પ ગુચ્છ મોટા હારથી રાહુલજીનું સન્માન કરશે.
राहुल गांधी ने इस मौके पर केंद्र सरकार की नीतियों की आलोचना की। उन्होंने बेरोजगारी का मुद्दा उठाते हुए मेक इन इंडिया को फेल करार दिया। राहुल गांधी ने आरोप लगाया कि नोटबंदी और जीएसटी के चलते अर्थव्यवस्था पर बुरा असर पड़ा है।
કે રાહુલજીનું સન્માન.
ये हिंदुस्तान की और गुजरात की सच्चाई है। Modi ji make in India की बात करते हैं। गुजरात में आज 30 लाख बेरोजगार युवा हैं और नरेंद्र मोदी जी की सरकार तीस हजार में से 24 घंटे में सिर्फ 450 को रोजगार दे पाती है।
गुजरात विधानसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान में देरी पर मुख्य चुनाव आयुक्त अचल कुमार ज्योति ने अपना पक्ष रखा। पीटीआई से बातचीत में उन्होंने कहा कि हिमाचल प्रदेश में गुजरात से पहले चुनाव कराने का फैसला करते वक्त मौसम, बाढ़, राहत कार्य और त्योहार समेत कई वजहों पर विचार किया गया था। हालाँकि उन्होंने विपक्ष की टिप्पणियों पर कुछ भी कहने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि हिमाचल में राजनीतिक दलों और राज्य प्रशासन ने आयोग से 15 नवंबर से पहले चुनाव कराने का अनुरोध किया था, ताकि सूबे के कम से कम तीन जिलों में बर्फबारी की वजह से मतदान प्रक्रिया में दिक्कत न आए। मुख्य चुनाव आयुक्त ने कहा कि गुजरात विधानसभा चुनाव का कार्यक्रम इस तरह तैयार किया जाएगा कि उस पर हिमाचल प्रदेश के चुनाव परिणाम का प्रभाव न पड़े। उन्होंने 2001 के कानून मंत्रालय और चुनाव आयोग के उस फैसले का भी जिक्र किया, जिसके मुताबिक चुनाव की घोषणा और अधिसूचना के बीच की अवधि 21 दिनों से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। इससे आचार संहिता सिर्फ 46 दिनों तक ही लागू रहती है। हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए आज नामांकन पत्रों की जांच की जाएगी। इससे पहले नामांकन के आखिरी दिन 275 प्रत्याशियों ने नामांकन पत्र दाखिल किए। राज्य में अब तक कुल चार सौ उनासी लोगों ने नामांकन दाखिल कर दिया है। 26 अक्टूबर तक प्रत्याशी नाम वापस ले सकते हैं। नामांकन पत्र वापसी के दिन ही चुनाव मैदान में उतरने वाले प्रत्याशियों की तस्वीर साफ हो सकेगी। हिमाचल प्रदेश में वोटिंग 9 नवंबर को होनी है और इसके नतीजे 18 दिसंबर को घोषित किए जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने सिनेमा घरों में राष्ट्रगान बजाने के मामले में केंद्र सरकार को नए नियम बनाने को कहा है। अभी इस मामले में कोर्ट का पुराना आदेश बरकरार रहेगा। इस मामले में अगली सुनवाई 9 जनवरी को होगी। सुप्रीम कोर्ट ने इससे पहले सिनेमाघरों में फिल्म शुरू होने से पहले राष्ट्रगान दिखाए जाने का फैसला किया था। इसके खिलाफ पुनर्विचार याचिका दाखिल की गई थी।
और अब खेल की खबरें। न्यूजीलैंड के खिलाफ तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज के लिए सोमवार को भारतीय टीम का ऐलान किया गया। टीम में दो नए खिलाड़ियों को मौका दिया है। इसमें हैदराबाद के तेज गेंदबाज मोहम्मद सिराज और मुंबई के बल्लेबाज श्रेयस अय्यर शामिल हैं। रोटेशन नीति के तहत टीम बदलाव किए गए। हालाँकि लगातार क्रिकेट खेल रहे भारतीय कप्तान विराट कोहली को सीरीज में बरकरार रखा गया है। आशीष नेहरा को केवल पहले टी ट्वेंटी के लिए टीम में शामिल किया गया। आशीष नेहरा से श्रृंखला के बाद संन्यास लेने का ऐलान भी कर चुके हैं। भारत और न्यूजीलैंड के बीच एक से सात नवंबर के बीच तीन टी ट्वेंटी मैच खेले जाएँगे। पहला मुकाबला एक नवंबर को दिल्ली में, दूसरा मैच चार नवंबर को राजकोट में और सात नवंबर को तिरुवनंतपुरम में तीसरा टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा। इसके अलावा समिति ने श्रीलंका के खिलाफ खेले जाने वाले पहले दो टेस्ट मैचों के लिए भारतीय टीम की घोषणा कर दी। हिंदी फिल्मों के मशहूर और हर दिल अजीज गायक मन्ना डे की आज पुण्यतिथि है। मन्ना डे ने अपनी दिलकश आवाज़ और मधुर गीतों से कई दशकों तक सिने प्रेमियों के दिलों पर राज किया। अपने फिल्मी करियर के दौरान मन्ना डे ने करीब 3500 से भी ज़्यादा गीत गाए।
मन्ना डे ने सभी संगीतकारों के लिए हर तरह के गाने गाए, इसीलिए उन्हें हरफनमौला गायक कहा जा सकता है। मन्ना डे ने फिल्मों में हर तरह के गीत गाए, लेकिन उन्हें शास्त्रीय गीतों को लेकर ज्यादा शोहरत मिली।
लागा चुनरी में दाग छुपाऊं कैसे लागा।
और चलते चलते एक नज़र हेडलाइंस पर। अमेरिकी विदेश मंत्री टिलरसन ने राष्ट्रपति अशरफ गनी के साथ नई अफगान नीति पर की चर्चा। पाकिस्तान को आतंकियों को पनाहगाह मुहैया न कराने की चेतावनी। देर शाम आएँगे भारत। जापान में दो तिहाई बहुमत के साथ सत्ता में लौटे शिंजो आबे। एलडीपी की अगुवाई वाले गठबंधन को चार सौ पैंसठ में 312 सीटें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमेरिकी राष्ट्रपति ट्रंप ने दी बधाई। जम्मू कश्मीर के लिए केंद्र की बड़ी पहल, आईबी के पूर्व निदेशक दिनेश्वर शर्मा होंगे नए वार्ताकार। मुख्यमंत्री ने बताया वक्त का तकाजा। चुनाव आयोग का केंद्र के दबाव में काम करने से इनकार, मुख्य चुनाव आयुक्त ने कहा गुजरात से पहले हिमाचल में चुनाव के पीछे कई कारण। चार सौ छिहत्तर उम्मीदवारों ने भरा नामांकन।
और न्यूजीलैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज के लिए टीम का ऐलान, तेज गेंदबाज मोहम्मद सिराज और बल्लेबाज श्रेयस अय्यर को मौका। श्रीलंका के लिए भी दो टेस्ट के लिए टीम की घोषणा। और इसी के साथ फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।